हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं LIC के नए प्लान के बारे में जो अभी लॉन्च भी नहीं हुआ है लेकिन कल लॉन्च होने वाला है, मतलब 17 अक्टूबर 2022 को लॉन्च होने वाला है। और ये प्लान केवल लिमिटेड टाइम के लिए आया है जो कि 31 मार्च 2023 तक ही रहेगा। अगर इसके बाद ये प्लान अवेलेबल होता है तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, लेकिन ये फिलहाल अभी तक केवल और केवल 17 अक्टूबर से लेके 31 मार्च तक ही अवेलेबल है। इस प्लान का नाम है dhan varsha और इस प्लान के टेबल नंबर है 866 यानी कि 866। और इस प्लान की खास बात यह है कि आप इस प्लान की मैच्योरिटी और डेथ अमाउंट कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितना अमाउंट हमें मिलेगा। वो मैं आपको एग्जाम्पल में दिखाऊंगा कि किस तरह से आप अपनी मैच्योरिटी अमाउंट कैलकुलेट कर सकते हैं। और दोस्तों, इस प्लान में आपके पास दो ऑप्शन अवेलेबल हैं, जिसमें ऑप्शन वन में आपको आपकी प्रीमियम का गारंटेड सवा गुना रिस्क कवर मिलेगा और ऑप्शन टू के अंदर आपको 10 गुना रिस्क कवर मिलेगा आपकी प्रीमियम का, वो भी गारंटेड। और दोस्तों, ये प्लान एक non linked, non participating, individual saving और single premium life insurance plan है। और दोस्तों, इस प्लान में आपको कॉम्बिनेशन मिल जाएगा सेविंग और प्रोटेक्शन का, साथ में गारंटीड अमाउंट मिलेगी आपकी डेथ पे भी और मैच्योरिटी पर भी। चलिए मैं आपको सबसे पहले ये बता देता हूं कि इस प्लान को लेने के लिए कम से कम क्या क्राइटेरिया होना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा हम इस प्लान को कितना ले सकते हैं, और उसके बाद हम समझेंगे कि इस प्लान को लेने के बाद आपका क्या बेनिफिट होगा, कितनी मैच्योरिटी मिलेगी, उसको हम एक एग्जाम्पल के जरिए समझेंगे। और दोस्तों, मैं आपको उस एग्जाम्पल में दोनों ऑप्शन में कितना कितना बेनिफिट होगा वो मैं आपको दिखाने वाला हूं, यानी कि ऑप्शन वन में कितना मैच्योरिटी और डेथ बेनिफिट मिलेगा और ऑप्शन टू में कितना मैच्योरिटी और डेथ बेनिफिट मिलेगा। इसलिए वीडियो को देखते रहिए और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए अब जानते हैं इस प्लान के टर्म के बारे में, कि इस पॉलिसी को हम कितने समय के लिए ले सकते हैं। आपके पास इस पॉलिसी को लेने के लिए दो टर्म अवेलेबल हैं, एक 10 साल और दूसरा 15 साल। उसके बाद हम बात करते हैं कि इस प्लान को लेने के लिए मिनिमम एज यानी कि कम से कम उम्र कितनी होनी चाहिए, वो है यहाँ पर 3 साल, जो कि कंप्लीट होनी चाहिए और वो भी 15 साल वाले टर्म के लिए। और अगर हम 10 साल वाले टर्म की पॉलिसी की बात करें तो उसमें कम से कम उम्र होनी चाहिए 8 साल। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि इस पॉलिसी को लेने के लिए ज्यादा से ज्यादा एज कितनी हो सकती है। तो दोस्तों, इस प्लान को लेने के लिए मैक्सिमम एज है ऑप्शन वन में 60 साल। तो दोस्तों, अगर हम बात करें ऑप्शन टू की, तो इसमें मैक्सिमम उम्र जो होगी वो अगर आप पॉलिसी टर्म 10 साल का ले रहे हैं तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा 40 साल की उम्र के लोग ही इस प्लान को ले सकते हैं। और अगर पॉलिसी टर्म 15 साल का होता है तो उसमें मैक्सिमम उम्र 35 साल होगी। और दोस्तों इस प्लान में जो मिनिमम मैच्योरिटी एज होगी, यानी कि जब हमारी पॉलिसी कंप्लीट होगी तो उसकी कम से कम 18 साल होनी चाहिए। यानी कि अगर इसे एग्जाम्पल से समझे तो इसे ऐसे समझिए कि अगर कोई बच्चा तीन साल का है, यानी कि इस पॉलिसी में तीन साल की मिनिमम एज थी, तो अगर कोई तीन साल का बच्चा इस प्लान को लेना चाहता है तो वो इसे दस साल का नहीं ले सकता, क्योंकि दस और तीन तेरह, यानी कि अट्ठारह साल कंप्लीट नहीं हो रहे, तो उसे पंद्रह साल का ही लेना पड़ेगा। इसीलिए इसमें 18 साल मिनिमम मैच्योरिटी एज है। ठीक ऐसे ही मैक्सिमम मैच्योरिटी एज क्या है, इस प्लान में ऑप्शन वन के लिए मैक्सिमम मैच्योरिटी एज पिछहत्तर साल है और ऑप्शन टू में 50 साल है। तो दोस्तों मैं अब आपको बताता हूं मोड ऑफ प्रीमियम की, मतलब ये एक सिंगल प्रीमियम प्लान है, इसमें कोई और मोड नहीं है। इस प्लान को सिर्फ आप एक ही बार पेमेंट करके ले सकते हैं, यानी कि ये एक सिंगल प्रीमियम प्लान है। ये मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूं। अब बात आती है कि इस प्लान को कम से कम कितने रुपए का लिया जा सकता है, मतलब इस प्लान में मिनिमम सम एश्योर्ड कितना है, वो है एक लाख पच्चीस हजार रुपए। एक लाख पच्चीस हजार रुपए से आप नीचे का सम एश्योर्ड नहीं ले सकते। तो दोस्तों अब बात आती है मैक्सिमम सम एश्योर्ड कितना होगा। इसमें मैक्सिमम सम एश्योर्ड की कोई भी लिमिट नहीं है, ये आपकी इनकम के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आपकी इनकम ज़्यादा है तो आप अपनी इनकम के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जितना आप चाहें उतना। तो दोस्तों चलते हैं आप सीधे एग्जाम्पल की तरफ, मतलब हम अभी से एग्जाम्पल से समझेंगे कि ऑप्शन वन में और ऑप्शन टू में क्या-क्या अलग-अलग बेनिफिट्स हैं। तो दोस्तों मान लेते हैं कि किसी की उम्र तीस साल है और वो इस प्लान को पंद्रह साल के लिए लेना चाहता है और उसकी प्रीमियम सिर्फ एक बार जाएगी और उसमें बेसिक सम एश्योर्ड जो वो ले रहा है वो है दस लाख रुपए और इसमें जो प्रीमियम जाएगी वो जाएगी आठ लाख छियासी हजार सात सौ पचास रुपए। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि ये तीस साल वाला व्यक्ति जिसने ये प्लान लिया है वो अब इसमें सिर्फ एक बार पेमेंट करेगा और 45 साल की उम्र तक इंतजार करेगा। तो दोस्तों इस प्लान को लेने के बाद ही इस प्लान में हर साल गारंटीड एडिशन जुड़ता रहेगा। उसको आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं कि पहले साल इसमें पिछहत्तर हजार रुपये का गारंटीड एडिशन जुड़ जाएगा, यानी कि पिछहत्तर हजार रुपये ये कंफर्म्ड हो गए, प्लस जो आपने जमा किया था वो। नेक्स्ट ईयर आगे बढ़ेंगे, अगले साल होगा, फिर उसके बाद उसमें और गारंटीड एडिशन जुड़ जाएगा। इसी तरह आपका ये पंद्रह सालों तक गारंटीड एडिशन जुड़ता रहेगा और मैच्योरिटी पर जो आपको अमाउंट मिलेगा वो होगा इक्कीस लाख पच्चीस हजार रुपए। जी हाँ, आपकी मैच्योरिटी पर गारंटीड इक्कीस लाख पच्चीस हजार रुपए मिलेंगे।
आप इसको खुद से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। इसको कैलकुलेट करने का तरीका मैं आपको ऑप्शन टू बताने के बाद बताऊंगा। और अगर इस प्लान में पॉलिसी के चलते वक्त पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो उस केस में भी गारंटीड अमाउंट मिलेगा, वो होगा प्रीमियम का सवा गुना और एक्यूरेट गारंटीड एडिशन, यानी कि जो आपका गारंटीड अमाउंट है। इन सब की कैलकुलेशन मैं आपको आगे दिखाने वाला हूं, वीडियो को स्किप मत करना। उससे पहले आप ये जान लीजिए कि ऑप्शन टू में आपको क्या बेनिफिट मिलेगा। यहां भी हम मान लेते हैं एज है तीस साल और इस ऑप्शन टू को भी हम ले रहे हैं पंद्रह साल का, और इसमें भी सिर्फ हम बेसिक सम एश्योर्ड ले रहे हैं दस लाख रुपए का, और उसमें जो प्रीमियम जाएगा वो जाएगा सात लाख अट्ठानवे हजार सात सौ रुपए। जैसे ही आप इस प्लान को लेंगे आपका हर साल इसमें भी गारंटीड अमाउंट जुड़ता रहेगा, जो कि इस पॉलिसी में होगा चालीस हजार रुपए। चालीस हजार रुपए कैसे हुआ ये, वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं अभी। उससे पहले आप ये देख लीजिए कि इसमें हर साल चालीस हजार रुपए जुड़ते जा रहे हैं, मतलब आपका गारंटीड एडिशन हर साल ऐड हो रहा है। और आपको जो इस पॉलिसी में मैच्योरिटी पर अमाउंट मिलने वाला है वो है सोलह लाख रुपए। जी हाँ, सोलह लाख रुपए आपको इस पॉलिसी में मिलने वाले हैं, जो कि बिल्कुल गारंटेड हैं। और इस पॉलिसी में अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो इस पॉलिसी में जो अमाउंट मिलेगा नॉमिनी को वो होगा प्रीमियम का दस गुना प्लस एक्यूरेट गारंटीड एडिशन, मतलब जो आपका गारंटीड अमाउंट होगा। और इस पॉलिसी में जो आपका रिस्क कवर बन रहा है वो भी आप हर साल देख सकते हैं इंक्रीज हो रहा है, ऑप्शन वन में भी और ऑप्शन टू में भी। तो आइए दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूं कि ये गारंटीड एडिशन की कैलकुलेशन कैसे करते हैं। आप कैसे पता लगाएंगे कि आपकी कितनी मैच्योरिटी आएगी और हर साल कितने रुपए ऐड होंगे गारंटेड। ये जो गारंटीड एडिशन होता है ये आपका बेसिक सम एश्योर्ड का पर थाउजेंड होता है। मतलब अगर आप एक लाख पच्चीस हजार रुपए से लेकर दो लाख पैंतालीस हजार रुपए तक का सम एश्योर्ड लेते हैं तो ऑप्शन वन में दस साल वाले ऑप्शन में आपको जो गारंटीड एडिशन मिलेगा वो मिलेगा साठ। और अगर हम पंद्रह साल वाले टर्म की बात करें ऑप्शन वन में ही, तो उसमें मिलेगा आपको पैंसठ। ठीक ऐसे ही ऑप्शन टू यानी कि दस गुना रिस्क कवर वाले ऑप्शन में आपको अगर दस साल का टर्म लेना है तो उसमें होगा पच्चीस और पंद्रह साल वाले टर्म के लिए तीस। और ठीक ऐसे ही अगर ये सम एश्योर्ड आपका दो लाख पचास हजार रुपए से लेकर छह लाख पिचानवे हजार रुपए तक का होता है तो उसमें गारंटीड एडिशन जो होगा वो होगा सिक्सटी फाइव ऑप्शन वन के दस साल वाले टर्म में, और ऑप्शन वन में पंद्रह टर्म वाले के लिए ये होगा सत्तर और ऑप्शन टू में तीस और पैंतीस। ठीक ऐसे ही अगर ये बेसिक सम एश्योर्ड आपका होगा सात लाख से ऊपर जितना भी होगा, ऑप्शन वन में सत्तर और पिछहत्तर होगा और ऑप्शन टू में 35 और 40 होगा। और हमने जो एग्जाम्पल देखा था उसमें हमने कैसे कैलकुलेशन की थी, वो ऐसे की थी। उसमें ऑप्शन वन में जो हमने बेसिक सम एश्योर्ड लिया था वो था 10 लाख और 15 साल का टर्म था। तो यहाँ आप देख सकते हैं स्क्रीन पर 10 लाख का सम एश्योर्ड के अंडर ऑप्शन वन में 15 साल वाले टर्म के लिए यहाँ पर है 75। इसकी कैलकुलेशन ऐसे होगी, 75 divide by 1000 into sum assured यानी कि 10 लाख। अब इसकी कैलकुलेशन करने के बाद यहाँ पर बचता है केवल पिछहत्तर हजार रुपये। और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमने एग्जाम्पल में दिखाया था ऑप्शन वन में आपका पहली साल का जो गारंटेड एडिशन था वो पिछहत्तर हजार रुपये था। ठीक ऐसे ही आगे की कैलकुलेशन भी आप कर सकते हैं। और ऑप्शन टू में भी ऐसे ही कैलकुलेट किया था, उसमें भी हमारा सात लाख से ऊपर का सम एश्योर्ड था जो कि था दस लाख रुपए। और ऑप्शन टू में पंद्रह साल का ही टर्म था, इसमें आपका है चालीस, forty, forty divide by one thousand into ten lakh और इसकी कैलकुलेशन करते हैं तो इसमें चालीस हजार रुपये आएगा। ऐसे ही आपका जो हमने अभी एग्जाम्पल में देखा था कि आपके वो चालीस हजार रुपये कैसे आए थे, ठीक ऐसे ही आए थे। और आगे भी आपके ऐसे ही कैलकुलेशन करनी है, आप खुद से करके देख सकते हैं। तो दोस्तों ये तो सिर्फ ये बात थी कि आप कैसे कैलकुलेट करेंगे। मैं अब आपको बताता हूँ कि इस पॉलिसी में आपके पास एडिशनल फीचर भी हैं। इस पॉलिसी में आप राइडर बेनिफिट भी ले सकते हैं, वो एकदम ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड करा सकते हैं, नहीं चाहते तो छोड़ भी सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि इस पॉलिसी में कौन-कौन से राइडर अवेलेबल हैं। इस पॉलिसी में जो राइडर अवेलेबल हैं वो हैं LIC के accidental death and disability benefit rider, और दूसरा जो राइडर है वो है न्यू टर्म एश्योरेंस राइडर। इस पॉलिसी में बस यही राइडर अवेलेबल हैं। तो आप अगर इन राइडर्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो उसके ऊपर मैंने अलग से एक राइडर की वीडियो बनाई हुई है, कौन सी पॉलिसी में कौन सा राइडर लेना जरूरी है उसे जानने के लिए आप इस प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस पॉलिसी में आपके पास लोन की सुविधा भी अवेलेबल है। आप इस पॉलिसी में तीन महीने के बाद ही लोन ले सकते हैं। जी हाँ, और साथ में इस पॉलिसी में सरेंडर का भी ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आप पॉलिसी को नहीं चलाना चाहते तो बंद भी कर सकते हैं। और इस पॉलिसी में आपको टैक्स बेनिफिट भी मिलते हैं। साथ में इस पॉलिसी में आपके पास सेटलमेंट ऑप्शन भी है, मतलब आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट आएगा उसे आप पाँच, दस और पंद्रह सालों में ले सकते हैं, वो आपको ज़्यादा अमाउंट मिलेगा। ये ऑप्शन लेने के लिए आप चाहे तो जब पॉलिसी को ले रहे हैं तभी बता सकते हैं, या फिर जब आपकी पॉलिसी कंप्लीट होने वाली होगी तो उससे तीन महीने पहले आपको ये ऑप्शन लेने के लिए बताना होगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये प्लान आपको अच्छा लगा होगा। मुझे कमेंट के जरिए ज़रूर बताना कि ये प्लान आपको कैसा लगा। आपको इस प्लान के बारे में सब कुछ समझ आ गया होगा कि इस प्लान को कौन-कौन ले सकता है, कितनी मैक्सिमम एज वाले लोग ले सकते हैं और कितने समय शॉर्ट हम ले सकते हैं, कितना आपको मैच्योरिटी पर बेनिफिट मिलेगा और कितना आपको डेथ बेनिफिट पर मिलेगा, जो कि गारंटीड अमाउंट्स हैं। लेकिन अभी भी अगर आपका इस प्लान से जुड़ा कोई भी सवाल है, आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उस सवाल का जवाब जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूंगा। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग प्लान्स लाता रहता हूं। सबसे पहले जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।